मैं माननिय मंत्री जी के लोकसभा चेतर से ही हूँ 5 जुलाई 2016 और 3 सितंबर 2017 को माननिय मंत्री जी ने सपत ली थी मंत्रीपद की समिधान की पहली सोगंद थी जो अबा साब अमेड करने कही थी कि वी आर इंडियन फर्स्टली एंड लाश्टली उसके बावजूद 28 मार्च 2018 को परदान मंत्री जी से एक दल सोला मंत्रियों का मिलता है और दवाब बनाता है कि SCST पे जो सुप्रीम कोट ने अध्यादेश लाए है उसको वापस लिया जाए और वो वापस नहीं लिया गया इसलिए पूरे भारत में दो अपरेल 2018 को जिस प्रकार से जो नुकसान पूरे राष्टर को हुआ है मैं माननिय मंत्री जी से पूछना चाहता हूं कि और किसी एक जाती की तरफ जुकाओ दिखा कर आपने 36 कों के साथ गलत नइंकिया है क्या आपने जो सविदान की सोगंद ली थी उस सोगंद का हननन नहीं किया है यह मेरा मैं जानना चाहता हुँ जबाद दूआ देखिए हमने सपत ली थी सबका साथ सबका विकास और यह जब विशे आया तो इसमें कुछ मंत्री परदान मंत्री जी से मिल लें गए कि इसको हां मैं भी था इसमें इंप्लीमेंट कैसे होगा यह दबाव का विशे मैं आपको फिर कह देता हूं परदान मंत्री जी खिसी के दबाव से काम करते नहीं को मंक्री मंदल में ले जाते हैं चर्चा करते हैं जब ठीक लगता है तो मिलेशनलेते हैं हम यह कह रहे हैं जैसे आपको भी बता रहे हैं और आप भी बता दीजिए SSP राजस्तान में है क्या जांच करता क्या SSP यहां तो और ऐसा अमेंडमेंट कोई नहीं किया जिसे दूसरों को अहीत इसमें इफ नैसेसरी सब्द लिखावाए आप उसको अराम से पड़ लेगा उसका मतलब यही है कि आवशिक होने पर ही गृपतारी होगी इसका मलब जांच होगी अमसिकार मेरा नाम संपत सारसमत है यही बड़ा मुद्द बना कर पिछले चुनाओं में उन्होंने शतका में है फिर रोबर्ट वाडरा बाहर क्यूं गूम रहे क्यूं जेल के पिछे अच्छा सवाल पूछा है, appreciate, सवाल है कि अपने देश में कानून भी है, और कानून का राज एक प्रक्रिया गती होती है, तो आज उसकी जाज चल रही है, जाज नतीजे पर पहुंसते ही, ये सब आज राहूल गांधिया और सोनिय गांधि क्या है, आज तो बेल पर है न, कर दा मत करिये, निश्चित होगा